स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आपके समक्ष और आपके स्क्रीन पे, ओके। क्या कहलाता है कि तनाव शैथिल्य का दौर जो है कब शुरू हुआ था प्यारे बच्चों? तो आप लोगों को पता होना चाहिए तनाव शैथिल्य का दौर जो है उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा संकट के बाद जो है शुरू हुआ था, ये आप लोग को पता होना चाहिए। तो अगर उन्नीस सौ बासठ का दिया, एग्जैक्ट तो नहीं दिया हुआ, यानी क्यूबा संकट के बाद जो ये मतलब शुरू हो गया था, तो या हम लोग मान सकते हैं क्या इसको, यानी 1970 के बाद तो नहीं मान सकते, 1960 के बाद ही मान सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये कहीं कहीं आपको सत्तर भी दिया होता है लेकिन इसको साठ मान सकते हैं इसलिए क्योंकि उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा संकट जैसे हुआ था उसके बाद जो है तनाव शैथिल्य का जो दौर जो है यानी शुरू हो गया था, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर आप लोग क्या लिख देंगे, उन्नीस सौ साठ के बाद लिख सकते हैं, ठीक है। या अगर आपको मतलब इसके एनसीईआरटी में तो आपका दिया हुआ उन्नीस सौ साठ, इसके अनुसार आपका उन्नीस सौ सत्तर अगर गूगल वगैरह करेंगे तो आप, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके समक्ष में, दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके समक्ष में आ गया, क्या कहलाता है कि भारतीय जनता पार्टी को किस पार्टी का पूर्ण जन्म कहा जाता है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को सभी को पढ़ा रखा हूं, तो इसका आंसर तो आप लोग गर्दा उड़ा देंगे, ठीक है, सभी बच्चों को पता होना चाहिए। ये जो है भारतीय जो है मतलब जनसंघ को हम लोग जानते हैं, भारतीय जनसंघ, ये बिल्कुल इसका आंसर आपका ए जो है प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखेंगे आपके स्क्रीन पर, भारत में आर्थिक सुधार कब शुरू हुआ था, बताइएगा। चलिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा। तो हम लोग जानते हैं भारत में आर्थिक सुधार जो हुआ था यानी कब हुआ था, तो इसका आंसर आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में जो है आर्थिक सुधार हुआ था। ऑप्शन आप लोग का सी जो प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, ओके। चलिए क्वेश्चन देखेंगे, तृणमूल कांग्रेस किस प्रादेशिक राजनीतिक दल है? ये देखिए तृणमूल कांग्रेस जो है ये कहाँ की है, यानी पार्टी है, तो बिल्कुल सभी बच्चों को पता होना चाहिए तृणमूल कांग्रेस जो है ये पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल का है, और इसका आंसर आप लोग का वेस्ट बंगाल जो है आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या कहलाता है भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया था? चलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम लोग जानते हैं भारतीय संविधान के जो पिता जो है किसे कहा जाता है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है, और इसका आंसर आप लोग का ए बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान किस तिथि को अंकीकृत किया गया था? तो आप लोग को पता होगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है अंकीकृत किया गया था, और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों ऑप्शन आप लोग का बी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए देखिए कितना ईजी क्वेश्चन पूछा है आप लोग को, ये मैं तो आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा रखा हूँ, इसलिए आप लोग बोर्ड एग्जाम का तैयारी आप लोग इसी चैनल के माध्यम से कीजिए और हंड्रेड में हंड्रेड आप लोग जो है स्कोर कर, कर सकते हैं, ठीक है। भारतीय संविधान में कुल कि, कितना जो है मौलिक कर्तव्य जो है वर्णित है, बताइएगा। चलिए बताइएगा। हाँ, भारतीय संविधान में कुल कितने मौलिक कर्तव्य वर्णित है? तो हम लोग जानते हैं मौलिक कर्तव्य की जो है बात अगर हो तो इसमें कितना हो जाएगा आपका, यानी सात नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा जी, तो ग्यारह है, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का ग्यारह जो है बिल्कुल ऑप्शन आप लोग का डी प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, ओके। चलिए आगे देखेंगे आपके स्क्रीन पे। हाँ, जीवन का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा यानी प्रदान किया गया है? तो जीवन का अधिकार जो हमें जो दिया है यह अनुच्छेद 21 के तहत दिया गया है, ठीक है जी। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन क्या कहलाता है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था क्या है? संसदीय है, अध्यक्षता है, बहुदलीय कार्यपालिका है, इनमें से कोई नहीं है। तो बताइएगा इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो हम लोग जानते हैं राजनीतिक व्यवस्था जो है वह संसदीय है, और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल जो है राइट आंसर हो जाएंगे, नाइन का ए आप लोग का परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे आपके स्क्रीन पे, चुनाव आयोग किस प्रकार की संस्था है? तो जानते हैं हम लोग चुनाव आयोग के आपको बताना क्या संवैधानिक है या गैर संवैधानिक है, क्या है बताइएगा। हाँ, चुनाव आयोग किस प्रकार की संवैधानिक संस्था है?
गुड। तो देखिए हम लोग जानते हैं ये जो चुनाव आयोग है ये संवैधानिक संस्था है। क्या है जी? संवैधानिक, तो इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। जितने सारे बच्चे आप लोग ए बता रहे हैं बिल्कुल आप सभी बच्चों का आंसर परफेक्ट होगा, ठीक है जी। चलिए, भारत में कार्यपालिका प्रधान कौन होता है? यानी भारत में जो कार्यपालिका का प्रधान जो होता है वो कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है, ठीक है जी। इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय राष्ट्रपति पर महा महाभियोग प्रावधान है? तो बताइएगा कौन सा होगा आप लोग को बताना बारह नंबर क्वेश्चन का। भारत भारत संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रावधान है? यानी महाभियोग लगा सकता है, ठीक है। तो अनुच्छेद इकसठ के तहत, कितना? अनुच्छेद इकसठ के तहत इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों ऑप्शन आप लोग का डी राइट आंसर हो जाएंगे। लोकसभा का सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता है बताइएगा। तो लोकसभा का सर्वोच्च पदाधिकारी जो होता है वो स्पीकर होता है। कौन होता है जी? स्पीकर होता है। और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया। चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे फोर्टी नंबर क्वेश्चन, यही ओरिजिनल पेपर है, एकदम बिल्कुल आपको सेम टू सेम हुबहू यही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक को प्रावधान है? तो बताइएगा इसका आंसर आप लोग का जो होगा प्यारे बच्चों अनुच्छेद 10 में कहा गया 110 में, और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल 110 राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। लोकसभा में लोकसभा की अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है? तो बिल्कुल आप लोग को डेफिनेटली पता होना चाहिए लोकसभा में पांच सौ बावन जो है अधिकतम सीटों की संख्या है, और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों बी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन देखेंगे, न्यायिक पूर्ण पुनर्लोकन का अधिकार किस प्राप्त है? देखिए बताइएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा सत्रह नंबर क्वेश्चन का। चलिए तो इसका भी अगर आंसर की अगर बात किया जाए तो प्यारे बच्चों इसका आंसर आपका उच्च न्यायालय यानी ऑप्शन आप लोग का भी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। महान्यतावादी की नियुक्ति यानी कौन कराता है? तो ये जो कराते हैं कौन कराते हैं जल्दी बताइएगा। तो इसका आंसर आप लोग को पता होना चाहिए राष्ट्रपति कराते हैं। सिर्फ आप लोग एबीसीडी आप लोग लिख लीजिए, ठीक है। यहाँ आपको एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपको सिर्फ आंसर की जरूरत है यहाँ, ठीक है। तो आप ये नहीं समझिए कि सर जो है डायरेक्ट सिर्फ आंसर बता रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखेंगे, भारत सरकार का प्रधान प्रधान कानून मतलब कानून अधिकारी कौन है? चलिए देखिए दूसरा सब्जेक्ट का अगर आप लोग ओरिजिनल पेपर चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए इसका अगर आंसर की बात किया जाए प्यारे बच्चों उन्नीस नंबर क्वेश्चन का, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा जी? चलिए तो इसका आंसर आप लोग का जो होगा यानी महानावादी यानी ऑप्शन आप लोग का भी बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है जी। चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहलाता है, एकात्मक सरकार निम्नलिखित में से किस देश से है, देश में है, तो बताइएगा। तो इसमें जो होगा आपका यानी ब्रिटेन में होगा, और इसका आंसर आप लोग का ब्रिटेन जो है प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे, निम्नलिखित में से किस, किसने यानी भारतीय संविधान को यानी अर्ध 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 हाँ या थोड़ा सा मतलब नहीं दिख रहा है साफ, अर्धात्मक कहाँ कहाँ का है, तो बताइएगा ये आंसर, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो होगा केसी केसी द्वार, तो इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल डी प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। आप लोग सिर्फ डी लिख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ अगर नहीं दिख रहा है तो आपको। चलिए जिला नियोजित समिति का प्रधान किस संवैधानिक संशोधन में किया गया है? चलिए तो इसका आंसर आप लोग लिख लीजिएगा चौहत्तरवां, ठीक है, सिर्फ आप लोग बी लिख लीजिएगा जो क्वेश्चन आपको साफ नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। आप ही लोग में से कोई हमें जो है ये सेंड किए हैं। चलिए निम्नलिखित में से किसने जो है भारतीय संविधान के, के जो अर्ध आध्यात्मिक कहा गया है, तो बताइएगा इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चों इक्कीस नंबर क्वेश्चन का। तो प्यारे बच्चों इसका आंसर आपका केसी द्वार यानी बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल बताए तो आपको यानी जिला संविधान ये भी तो आपको बता ही दिए। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे।
भारत में संस्थाई संस्था का जनक किसे कहा जाता है? तो बताइएगा तेईस नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? चलिए तो बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का डेफिनेटली यानी करेक्ट होना चाहिए। इसका आंसर आपका जो होगा लॉर्ड रिपन यानी ऑप्शन आप लोग का ए परफेक्ट आंसर हो जाएँगे। निम्नलिखित में से यानी कौन पंचायती राज पंचायती राज से यानी संबंधित एक समिति नहीं है? तो बताइए इनमें से जो है कौन सा समिति जो है पंचायती राज से संबंधित नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएँगे। भारत में आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर किस वर्ष आपातकाल लगाया गया था? तो सभी को पता है आपातकाल जो लगाया गया था वो कौन सा यानी मतलब उन्नीस सौ पचहत्तर में आपातकाल लगाया गया था और इसका आंसर आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। संविधान के मूल संरचना के सिद्धांत का प्रतिपादन किस मुकदमे में किया गया था बताइएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर आप लोग का क्या हो जाएँगे प्यारे बच्चों? तो केशवा केशवानंद भारतीय मुकदमा यानी इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल भी परफेक्ट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। संविधान का बयालीसवां संविधान संशोधन किसके शासन काल में मतलब पारित हुआ था तो बताइएगा। ये आप लोगों को बिल्कुल पता होना चाहिए। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर होगा इंदिरा गांधी का उस टाइम सरकार था और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। चलिए, क्योंकि उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था ये चीज आप लोग को पता है, बयालीसवां संविधान संशोधन। चलिए देखिएगा, विधि में शासन का, का, का प्रतिपादन किसने किया था बताइएगा। इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएँगे प्यारे बच्चों, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। चलिए तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मॉन्टेस्क्यू यानी ऑप्शन आप लोग का डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे उनतीस नंबर क्वेश्चन, किस वर्ष राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन हुआ था प्यारे बच्चों? उनतीस नंबर क्वेश्चन का आप लोगों को बताना, और ये क्वेश्चन तो आप लोगों को मैंने कई बार बता रखा हूँ, ठीक है। तो ये तो हम लोग ऑलरेडी पढ़े हुए थे पहले से, ठीक है। चलिए तो ये देखिएगा उन्नीस सौ तिरपन यानी ऑप्शन आप लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। भारत में प्रथम साम्यवादी मुख्यमंत्री कौन थे बताइएगा। तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हम लोग जानते हैं कि जो है ए एम एम नंबूदरीपाद जो है इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों डी राइट आंसर हो जाएँगे। ओके, चलिए योजना आयोग किस प्रकार की संस्था है? तो हम लोग जानते हैं योजना आयोग जो है क्या गैर संवैधानिक संस्था है और इसका आंसर आप लोग का जो है बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। चलिए हाँ आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन, इसका प्रधान जो होता है प्रधानमंत्री होता है, इसका अध्यक्ष। संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल का प्रधान है तो बताइएगा। वित्तीय आपातकाल की अगर प्रधान की अगर बात किया जाए तो कौन सा होगा, तो बिल्कुल जल्दी बताएँगे, उन्नीस सौ साठ या उन्नीस सौ छप्पन, जल्दी बताइए। संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है? देखिए तीन सौ साठ यानी हम लोग जानते हैं तीन सौ साठ के तहत होता है और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल डी प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे, उन्नीस सौ तीन सौ साठ राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने यानी सुझाव दिया था कि आजादी के बाद कांग्रेस पार्टी को समाप्त कर दिया जाए, ठीक है, ये किसने कहा था? तैंतीस नंबर क्वेश्चन का। तो चलिए तो बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों राइट आंसर जो होगा आपका यानी महात्मा गांधी ने, इसका आंसर आप लोग का ए परफेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में एकल नागरिकता किस देश से लिया गया है? एकल नागरिकता का जो है ये प्रदान जो मतलब ये जो कहाँ से लिया गया है तो आप लोग को बिल्कुल पता होगा ये जर्मनी से लिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे, हाँ किस देश यानी हाँ बताइए किस देश, किस देश में जो है अलिखित संविधान है, तो बताइएगा इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा पैंतीस का। तो हम लोग जानते हैं स्विट्जरलैंड का जो है और इसका बिल्कुल आपका ए आंसर राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो हम लोग जानते हैं एयू ह्यूम जो है, इसका आंसर आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। कब क्या था? अठारह सौ पचासी को, ठीक है। चलिए राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो बताइएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, न्यायमूर्ति फजल अली जो है, इसका आंसर आप लोग का ऑप्शन डी परफेक्ट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। संविधान के किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया था, मैंने ये भी आपको बता रखा हूँ, ठीक है। तो संविधान के किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया था ये आप लोग को डेफिनेटली पता है, और ये इसका आंसर आप लोग का जो प्यारे बच्चों हिंदी जो है इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएँगे, ओके।
योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी बताइएगा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन का आपको बताना है। योजना आयोग की जो स्थापना हुआ था वो 1950 को हुआ था, ठीक है, ये आप लोग को बिल्कुल पता है और इसका आंसर आपका ए प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, किस देश में भारत पर आक्रमण पंचशील समझौता का उल्लंघन किया था? तो हम लोग जानते हैं पंचशील समझौता पर जो उल्लंघन किया था तो ये सभी बच्चों को पता है ये किसने किया था, ये चीन ने किया था, ठीक है। आक्रमण कर पंचशील समझौता का उल्लंघन किया था और कब ये उन्नीस सौ चौवन में जो है पंचशील समझौता हुआ था, ये तो मैंने आपको ऑलरेडी कई बार पढ़ा रखा, तो ये तो बिल्कुल आप लोग आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है जी। चलिए आगे देखिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, भारत राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष यानी कौन थी बताइएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में। चलिए तो देखिए इसका अगर आंसर की बात किया जाए तो इसका आंसर प्यारे बच्चों आपका जो होगा यानी एनी बेसेंट, यानी ऑप्शन आप लोग का ए प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। गैर कांग्रेसवाद का नारा जो है किसने दिया था बताइएगा। गैर कांग्रेसवाद का नारा जो है प्यारे बच्चों ये किसने दिया था, 42 का आपको आंसर बताना है और इसका आंसर राम मनोहर लोहिया, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। नवनिर्माण आंदोलन किस राज्य में जो है विफल हुआ था बताइए। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, नवनिर्माण आंदोलन किस राज्य में जो है विफल हुआ था। चलिए बहुत बढ़िया, हाँ तो अगर इसका अगर आंसर की बात किया जाए तो इसका आंसर आपका जो होगा क्या होगा प्यारे बच्चों, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गुजरात में जो है विफल हो गया था और इसका आंसर गुजरात राइट आंसर हो जाएँगे, ओके। चलिए आगे देखिए, नवनिर्माण आंदोलन किस राज्य में, तो ये तो आपको गुजरात बता ही दिए थे। राष्ट्रीय जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल भारत के किस राज्य में जो है सक्रिय है, तो सब जानते हैं कि अपना बिहार में जो है ये सक्रिय है राष्ट्रीय जनता दल और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएँगे। राष्ट्रीय जनता दल तो ये भी बता दिया आपको। हाँ, बोडोलैंड स्वायत्त परिषद किस राज्य में है, तो ये हम लोग जानते हैं ये असम, असम में है। बोडोलैंड कहाँ पे है, असम में है और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों असम जो है राइट आंसर हो जाएँगे। पिछड़ा वर्ग आयोग के पहला अध्यक्ष यानी कौन थे, तो बताइएगा इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएँगे, बिल्कुल काका कालेलकर, यानी बिल्कुल इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएँगे। सूचना का अधिकार किस वर्ष से लागू हुआ था, सबको पता है कि सूचना का अधिकार जो है 2005 को हुआ था और इसका आंसर आप लोग का 2005 बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे। निम्नलिखित में से जो है कौन नाटो का सदस्य नहीं है, तो हम लोग जानते हैं अपना भारत जो है नाटो का सदस्य नहीं है, इसका स्थापना उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, ये भी आप लोग को पता है। क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे, एशिया का कौन सा देश जो है जी एटीन का जो है सदस्य है, तो बताइएगा इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, तो आप लोग को पता है जापान जो इसका सदस्य है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन का जो आंसर आपको देना होता है, ठीक है। तो दक्षिण में कुल कितने देश आते हैं, तो ये सब जानते हैं कि दक्षिण में पहले सात था, बाद में आकर के आठ हो गया है। तो इसका आंसर आप लोग सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य है, तो कुल सदस्यों की संख्या पंद्रह है, जिसमें से अस्थायी जो है यानी कितना हो दस हो जाएगा और अस्थायी जो है पाँच हो जाएगा, ठीक है। जिसको वीटो प्राप्त होता है इन पाँच को, यहाँ आपसे अस्थायी की बात कर रही है तो ये दस आपका आंसर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। इनमें से कौन एक गुटनिरपेक्ष आंदोलन से संबंधित नहीं है प्यारे बच्चों, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन से जो है इसमें कौन संबंधित नहीं है आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का जो है डेफिनेटली यानी परफेक्ट आंसर हो जाना चाहिए। तो या, यानी या, यासार अराफत इसका आंसर आप लोग का जो है राइट आंसर हो जाएँगे। पंडित नेहरू भी संबंधित है, सुकर्णो है, मार्शल टीटो है, लेकिन नहीं ये नहीं है, इसका आंसर आप लोग का बी जो है राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वैश्वीकरण का सामान्य अर्थ क्या है बताइए। वैश्वीकरण का सामान्य अर्थ बताना प्यारे बच्चों, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाए एकीकरण, यानी विश्वीकरण का सामान्य अर्थ क्या होता है यानी एकीकरण, यानी ऑप्शन आप लोग का डी राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। दलित पैंथर्स नामक संगठन की स्थापना इनमें से किस राज्य में हुई थी, चलिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, तो महाराष्ट्र में जो है इसका हुआ था, ऑप्शन आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। जितने वाले बच्चे आप लोग ऑप्शन सी बताएँ, बिल्कुल आप लोग का आंसर राइट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कांग्रेस के युवा तुर्क में से किसे जाना जाता है? तो हम लोग जानते हैं युवा तुर्क में से किसे जाना जाता है, तो इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल डेफिनेटली परफेक्ट होगा, चंद्रशेखर आप लोग बता रहे हैं, बिल्कुल ऑप्शन आप लोग का डी राइट आंसर हो जाएँगे, चंद्रशेखर आजाद यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएँगे। डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी किस दल के नेता थे बताइए। क्वेश्चन नंबर छप्पन आपके स्क्रीन पे। हम लोग जानते हैं, देखिए इसका जो नेता थे यानी कौन नेता थे, बिल्कुल आप लोग को ऑब्वियसली पता होगा, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, हाँ चलिए बिल्कुल भारतीय जनसंघ के थे। देखिए डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी तो किस दल के नेता थे, भारतीय जनसंघ के नेता थे, यानी ऑप्शन आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएँगे। क्वेश्चन देखेंगे, उन्नीस सौ छप्पन में भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग का आधार क्या बनाया गया था? देखिए भाषाई आधार पर राज्य पुनर्गठन आयोग का जो आधार बनाया था, भाषाई आधार पर जो है राज्यों का गठन होता था। सबसे पहला जो है आंध्र प्रदेश जो है सबसे पहला बनाया गया था, ये भी आप लोगों को जो है पता होना चाहिए कब, यानी उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। तो चलिए एपी आपको यानी आंध्र प्रदेश एपी बता दिया आपको, ठीक है। चलिए बिल्कुल आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन, भारत में कुल कितने संघ शासित प्रदेश है, यानी कुल केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अगर बात करें तो आठ जो है कुल केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। तृतीय पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है? तो प्यारे बच्चों हम लोग जानते हैं पंचवर्षीय योजना जो है कितना पांच वर्ष पे आता है। पहला पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर यानी उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर छप्पन तक था जो आपका दिया हुआ है। दूसरा उन्नीस सौ बावन से लेकर सत्तावन तक, और तीसरा जो होगा आपका यानी उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक, यानी ऑप्शन आप लोग का डी जो है बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। सर्वप्रथम किस राज्य में महिलाओं को जो है पंचायत में पचास प्रतिशत आरक्षित दिया गया था? तो कौन सा होगा आपका, बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल बिहार राइट आंसर हो जाएगा। अपना बिहार जो सर्वप्रथम किस राज्य में महिलाओं को पंचायत पचास प्रतिशत आरक्षण दिया गया था, तो अपना बिहार का था, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। तेलंगाना आंदोलन किस राज्य से संबंधित था मेरे डियर? तो तेलंगाना को जो अलग जो किया गया था किससे, यानी आंध्र प्रदेश से, तो ये कब किया गया था, यानी दो हज़ार चौदह को, ठीक है। तो आंदोलन किससे संबंधित, किससे था, यानी आंध्र प्रदेश ही था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं? तो बताइए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। चलिए बिल्कुल आप लोग का आंसर डेफिनेटली पता होना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं, पंद्रह, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का पंद्रह बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। दूसरी दुनिया से आशाएं किन देशों से है? तो दूसरी दुनिया से बताना आपको, दूसरी दुनिया से आ, आ, जो आशाएं है वो कौन सा आते हैं, इसमें कम्युनिस्ट देश आते हैं, तो इसका आंसर आपका ऑप्शन डी बिल्कुल परफेक्ट है। संविधान ने किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया था? तो राजभाषा का दर्जा जो है हिंदी को जो है राजभाषा का दर्जा दिया गया था प्यारे बच्चों, तो इसका आंसर आप लोग का हिंदी बिल्कुल सही है। नवनिर्माण आंदोलन का नेतृत्व जो है किसने किया था प्यारे बच्चों? आपको बताना नवनिर्माण आंदोलन का जो है नेतृत्व जो है किसके द्वारा किया गया था, आपको ये बताना है, ठीक है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। तो जयप्रकाश नारायण इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे, जिसको जेपी बोलते हैं, लोक नायक के नाम से भी जाने जाते हैं, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ का व्यापार एवं विकास सम्मेलन अंकटाड की स्थापना कब हुआ था? चलिए तो उन्नीस सौ चौसठ को ये इसका स्थापना कब हुआ था, यानी उन्नीस सौ चौसठ में हुआ था प्यारे बच्चों, तो इसका आंसर आप लोग का उन्नीस सौ चौसठ राइट आंसर हो जाएंगे। योजना आयोग के अध्यक्ष के रूप में कौन कार्य करता है? हम लोग जानते हैं योजना आयोग का स्थापना उन्नीस सौ पचास को हुआ था, जिसको भंग करके 2014 में इसको जो है भंग करके यानी 2015 में जो है नीति आयोग बनाया है, ठीक है। इसका अध्यक्ष जो होता है यानी प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। कौन होता है इसका प्रधानमंत्री, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जो वर्तमान में प्रधानमंत्री होता है वही इसका यानी योजना आयोग का अध्यक्ष होता है, ठीक है। योजना आयोग का भंग करके कौन सा आयोग बनाया गया है, नीति आयोग बनाया गया है जो 2015 में लागू किया गया। इसका भी अध्यक्ष जो होता है प्रधानमंत्री होता है। ये गैर संवैधानिक निकाय है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण एशियाई देश के यानी बताना आपको, यानी निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण एशियाई देश देश धर्मनिरपेक्ष नहीं है, तो बताइए इसमें से कौन सा धर्मनिरपेक्ष नहीं है, आपको ये बताना है, ठीक है। चलिए, तो बिल्कुल आप लोग को ऑब्वियसली पता होना चाहिए धर्मनिरपेक्ष जो है नहीं है, ये कौन सा है। चलिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो पाकिस्तान निम्नलिखित में तो दक्षिण एशियाई धर्म धर्मनिरपेक्ष नहीं है, तो पाकिस्तान एक धर्मनिरपेक्ष नहीं है, ठीक है। दक्षिण एशिया में कितने देश आते हैं, तो आठ आप लोगों को पता होगा। और वो जो है मतलब आठ देश, सॉरी आठ देश कौन कौन सा है, मतलब आठ नहीं आते हैं, मतलब सार्क, जिसको स्थापना जो है सार्क आप लोग पता है, सार्क में कितने देश है टोटल, आठ है, जो ये बिल्कुल समूह है जिसको दक्षेस बोलते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से यानी कौन सा देश दक्षेस का सदस्य नहीं है, जिसका स्थापना यानी दक्षेस का स्थापना उन्नीस सौ पचासी को हुआ था, इसका मुख्यालय काठमांडू में है, इसमें से कौन उसका सदस्य नहीं है, ठीक है। आपको ये बताना है, जल्दी बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दक्षेस का सदस्य नहीं है ये पूछा गया आपसे, ठीक है। तो देखिए हम लोग जानते हैं कि दक्षेस का जो सदस्य नहीं है तो वो चीन नहीं होगा इसका, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएंगे, चीन बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा, क्योंकि मालदीव भी जो है, भारत भी है, भूटान भी है, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएंगे प्यारे बच्चों। सीमांत गांधी के नाम से कौन जाना जाता है, तो हम लोग जानते हैं सीमांत गांधी के नाम से खा, खान अब्दुल गफ्फार खान को जो है सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। केंद्र में जनता पार्टी की सरकार जो है किस वर्ष में आया था, तो केंद्र में जनता पार्टी की सरकार जो आए थे वो कब आए थे, बिल्कुल 1977 को बना था, ये चीज आप लोगों को पता होगा। 1977 में जो है केंद्र, केंद्र में जनता पार्टी की सरकार आई थी, ठीक है। भारत देश के विभाजन से कौन सा प्रांत प्रभावित हुए थे, तो पंजाब और बंगाल जो है इससे प्रभावित हुआ था। किस कौन प्रभावित हुआ था, पंजाब और बंगाल इससे प्रभावित हुआ था। तो इसका आंसर आप लोग का जो होगा क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का डेफिनेटली यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। जो बच्चे आप लोग ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही है। क्वेश्चन देखिए, किसने कहा भारत विविधता में एकता का देश है, ये किसके द्वारा कहा था, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कहा था, यानी यहाँ जो है अनेक प्रकार के लोग रहते हैं, अलग अलग धर्म के अलग अलग जाति के लोग रहते हैं, फिर भी जो है यहाँ एकता दिखता है। तो ये किसने दिया था, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के थे, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का जो है बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे। सबसे पहले किस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था, तो हम लोग जानते हैं सबसे पहले राज्य में कौन सा राज्य में लागू किया गया था, पंजाब में लागू किया गया था, ठीक है। और आपातकाल उन्नीस सौ पचहत्तर में लागू किया गया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र, राष्ट्र, राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पे अवस्थित है, तो बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो चलिए इसका आंसर आपका जो होगा क्या होगा, संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है कहाँ पे, न्यूयॉर्क में है, कहाँ पे है, न्यूयॉर्क। तो इसका आंसर आप लोग का न्यूयॉर्क राइट आंसर हो जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का, तो इसका जो होता है छह वर्ष से लेकर पैंसठ वर्ष के आयु तक, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। कांग्रेस का विभाजन किस वर्ष हुआ था, हम लोग जानते हैं कि कांग्रेस का विभाजन जो है उन्नीस सौ उनसत्तर को हो गया था, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का सी राइट आंसर, क्योंकि कांग्रेस सिंडिकेट नाम से एक पार्टी बनाया था।
ठीक है, जितने सारे सीनियर नेता थे। भारत में दल बदल विरोधी संबंधित कानून कब बना था? तो दल बदल विरोधी संबंधित कानून जो है कब बना था आप लोग को ये बताना है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो बनाया गया था कब बनाया था? उन्नीस सौ पचासी या उन्नीस सौ सड़सठ। तो ये जो बनाया था उन्नीस सौ पचासी को बनाया था, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं उन्नीस सौ पचासी इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएँगे। अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने किया था? तो हम लोग जानते हैं कि अनुसूचित जाति संघ की स्थापना जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जी द्वारा जो है किया गया था, जिसे संविधान का हम लोग पिता कहते हैं, प्रारूप समिति का अध्यक्ष है। मुक्त व्यापार का अर्थ क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, बताना आप लोगों को। मुक्त व्यापार का अर्थ आपको बताना है, ठीक है। चलिए बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा फटाफट बताएँगे। तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, यानी सरकार प्रतिबंध मुक्त है, उसके बाद कर मुक्त लेन देन ये भी होता है, इच्छा अनुसार व्यापार, उपयुक्त में सभी, यानी ये सभी आ जाएँगे इसके अंतर्गत, यानी मुक्त व्यापार का अर्थ, ठीक है। चलिए देखिएगा, भारत में परमाणु शक्ति संपन्न देश श्रेणी में कब शामिल किया गया अपना भारत को, ठीक है। तो इसमें जो है 2008 को जो अपना देश को शामिल किया गया था, ठीक है। चलिए जब हम लोग के पास परमाणु शक्ति आ गया था तब, ठीक है। गांधीवादी गांधीवादी समाजवाद की स्थापना करने में इसमें से किस दल का प्रमुख उद्देश्य था, तो बताइए ये जो है किसका यानी उद्देश्य था, ये आपको बताना है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर होगा समाजवादी पार्टी होगा, साम्यवादी पार्टी होगा या जनता पार्टी। तो इसका जो कार्य था यानी जनता पार्टी का, तो ऑप्शन आप लोग का डी राइट आंसर हो जाएँगे। उन्नीस सौ सतहत्तर में भारतीय जनसंघ का विलय किस पार्टी में हो गया था, तो ये जो बताना आप लोग का कौन सा पार्टी में हो गया था ये बताना आप लोग को, ठीक है। तो ये जो था यानी जनता पार्टी था, तो ये बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का जनता पार्टी राइट आंसर हो जाएँगे। संविधान के अनुसार पिछड़े वर्ग की पहचान का मुख्य आधार निम्न में से क्या था, तो इसका आधार जो मुख्य आधार था जाति था, धर्म था, सामाजिक एवं शैक्षणिक स्थिति था, उपयुक्त में से सभी। तो बिल्कुल प्यारे बच्चों इसका आंसर आप लोग को बताना है। इसका आंसर जो आंसर होगा जो आपका यानी सामाजिक एवं शैक्षणिक स्थिति, यानी ऑप्शन आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएँगे। उल्फा एक आतंकवादी संगठन है किसका, देखिए उल्फा एक आतंकवादी संगठन है अपना भारत का है, ठीक है। तो बिल्कुल याद रखिएगा इसका आंसर आप लोग का सी राइट आंसर हो जाए। श्रीलंका का क्या है, लिट्टी है। पाकिस्तान का हिजबुल मुजाहिदीन वगैरह क्या क्या नाम है, ठीक है, बहुत सारा है। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर छियासी, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है, तो हम लोग जानते हैं कि भारत में हरित क्रांति के जनक जो है एम एस स्वामीनाथ को कहा जाता है या किसको कहा जाता है। चलिए तो इसका आंसर आप लोग का जो होगा बिल्कुल एम एस स्वामीनाथ, यानी ऑप्शन आप लोग का ए बिल्कुल राइट आंसर होगा प्यारे बच्चों। भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया था कब, बताइए। चलिए तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग को बताना है। चलिए भारत को एक धर्मनिरपेक्ष घोषित किया गया था उन्नीस सौ मूल संविधान में, यानी सॉरी मूल संविधान के द्वारा, ठीक है, मूल संविधान के द्वारा ही, यानी ऑप्शन आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। भारतीय किसान यूनियन की स्थापना किस राज्य में हुई थी बताइए, आंध्र प्रदेश में हुआ था या कहाँ पे हुआ था, जल्दी बताएँगे, सॉरी मतलब उत्तर प्रदेश या कहाँ पे हुआ था, तो हम लोग जानते हैं आंध्र प्रदेश में या उत्तर प्रदेश में। चलिए तो भारतीय किसान यूनियन की स्थापना जो है कहाँ पे हुआ था, पंजाब या उत्तर प्रदेश, तो बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का उत्तर प्रदेश राइट आंसर हो जाएँगे। चलिए देखिएगा तारी विरोधी आंदोलन भारत के किस राज्य से का आंदोलन था, तो हम लोग जानते हैं देखिए तारी विरोधी आंदोलन जो था ये आंध्र प्रदेश का आंदोलन था, वहाँ के महिलाएँ जो काफी परेशान थे, ठीक है, तो ये जो है वहाँ के महिलाएँ जो है मिलकर के जो है इसका विरोध किया था, ठीक है। चलिए बिल्कुल आगे देखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन में कांग्रेस से अलग होकर आचार्य कृपलानी ने किस पार्टी की स्थापना किया था? तो बताइए किस पार्टी का स्थापना किया था? तो हम लोग जानते हैं ये किसान मजदूर पार्टी था या किसान मजदूर पार्टी, तो बिल्कुल इसका आंसर आपका किसान मजदूर पार्टी यानी ऑप्शन आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक संस्था नहीं है? तो मैं आपको बताया था ना, योजना आयोग या और नीति आयोग जो है संवैधानिक संस्था नहीं है, क्योंकि योजना आयोग से पहले, नीति आयोग से पहले कौन था, यानी योजना आयोग था। तो इसका आंसर आप लोग का नीति आयोग राइट आंसर हो जाएंगे। भारतीय विदेश नीति के प्रमुख लक्ष्यों के संबंध में निम्न से कौन सही है? तो बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा। तो इसको जो हम लोग यानी नस्ली भेदभाव की समाप्ति का प्रयास, बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएंगे। भारतीय विदेश नीति का विदेश नीति के निर्माता के रूप में किसे जाना जाता है? तो हम लोग जानते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के जानते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का ए जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। जस्टिस पार्टी किस राज्य से संबंधित पार्टी है? तो जस्टिस पार्टी के बारे में बताना। अच्छा, जस्टिस पार्टी क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो ये जो है मद्रास से संबंधित है। कौन सा होगा आपका? मद्रास बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। उन्नीस सौ चौहत्तर के बिहार आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? तो हम लोग जानते हैं उन्नीस सौ चौहत्तर में जो बिहार में आंदोलन हुआ था वो आंदोलन का नाम था छात्र आंदोलन, यानी ऑप्शन आप लोग का भी राइट आंसर हो जाएंगे। द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम जो है ये के संस्थापक यानी कौन थे बताइए। बिल्कुल इसका आंसर आप लोग को ऑब्वियसली पता होना चाहिए। तो इसका आंसर जो होगा आपका यानी सी अन्ना दुर्रे, यानी ऑप्शन आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। प्यारे बच्चों नाइन्टी सेवन का देखेंगे हम लोग क्या कहलाता है कि क्षेत्रीय असंतुलन मतलब असंतुलन के फलस्वरूप किस राज्य का गठन हुआ था? तो क्षेत्रीय असंतुलन जो है मतलब फलस्वरूप जो है किस राज्य का गठन हुआ था? आ, मतलब ये तो मिजोरम नागालैंड का नहीं हुआ था, मिजोरम का भी नहीं, उपयुक्त दोनों, यानी बिल्कुल ये से भी नहीं होगा। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा? आगे देखिएगा ninety eight number question, Narmada घाटी के बारे में आपको बताना है। तो नर्मदा घाटी जो है मतलब परियोजना से प्रभावित होने वाली राज्य कौन सा है? चलिए तो बताइए नर्मदा घाटी परियोजना से जो प्रभावित होने वाली है तो इसमें मध्य प्रदेश आता है, गुजरात आता है, महाराष्ट्र आता है। तो इसका आंसर आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएंगे। भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू किया गया था? तो हम लोग जानते हैं नई आर्थिक नीति जो है उन्नीस सौ इक्यानवे को लागू किया गया था। तो इसका आंसर आप लोग उन्नीस सौ इक्यानवे राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पर मंडल आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो देखिए मंडल आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो बीपी मंडल होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का बीपी मंडल राइट आंसर हो जाएंगे।